Hello दोस्तों, Hindi Android Tips में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको मोबाइल के Message App की चार Secret Setting के बारे में बताऊंगा। दोस्तों लगभग सभी Android फोन में Google का ही Message App होता है जिसमें हमें Message वगैरह आते हैं। लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है कि इस Message App में आपको कुछ ऐसी हिडन Secret Setting देखने के लिए मिल जाती है जिन्हें अगर आप सीख लेते हैं तो आपको Message App को यूज करने में पहले से काफी ज्यादा मजा आएगा। तो यार वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो बात करते हैं पहली सेटिंग की। तो सबसे पहले दोस्तों आपको Message App को अपडेट कर लेना है प्ले स्टोर में जाके। इसके बाद आपको Message App को ओपन करना है। ऊपर आपको यहाँ पर थ्री डॉट मिलेंगे, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स का, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा बबल्स। दोस्तों आप Message App के लिए बबल्स को ऑन ऑफ कर सकते हैं। जब भी आपके मोबाइल पर कोई Message आएगा तो वो बबल की फॉर्म में आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा। आप उस पर क्लिक करके Message को रीड कर सकते हैं और रिप्लाई भी कर सकते हैं। जिस तरह से फेसबुक मैसेंजर के लिए बबल Chat हम करते हैं, इसी तरह से यहाँ पर आप बबल को एनेबल कर सकते हैं। तो आपको बबल्स वाली सेटिंग पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर ये नथिंग पर सेट होगा आखिरी वाली सेटिंग पर, तो आपको इसे पहली वाली सेटिंग पर सेट कर देना है। ठीक है, ये सेटिंग आप सेट करने के बाद आपको जो भी Message आएगा वो बबल की फॉर्म में दिखाई देगा। यहाँ पर मैं अपने दूसरे मोबाइल से Message सेंड कर देता हूं और यहाँ पर मैं आपको लाइव दिखा देता हूं किस तरह से यहाँ पर Message में Message आएगा। तो यहाँ पर स्क्रीन पर बबल दिखाई देगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर Message आ चुका है और यहाँ पर बबल शो हो रहा है। Message में क्या लिखा हुआ है इस पर क्लिक करके आप इस तरह से देख सकते हैं और यहीं से आप Message का रिप्लाई वगैरह भी कर सकते हैं इस तरह से। तो ये काफी यूजफुल सेटिंग है दोस्तों। आप अगर Message App को काफी ज्यादा यूज करते हैं तो ये सेटिंग को आप यूज कर सकते हैं। इस तरह से आप इसे कहीं पर भी सेट कर सकते हैं। इसे डिलीट करना है तो इस तरह से आप इसे डिलीट भी कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं दूसरी सेटिंग की। तो Message App पर कई सारे हमें इंपॉर्टेंट Message आते हैं, जैसे कि किसी दोस्त ने आईडी पासवर्ड सेंड किया, वाईफाई का पासवर्ड सेंड किया, या फिर कोई बैंक डिटेल्स है, या फिर किसी भी तरह का कोई सीक्रेट ऐसा Message है जिसकी आगे हमें जरूरत पड़ सकती है। तो उस Message को दोस्तों आप स्टार कर सकते हैं। जिस तरह से हम Messages को व्हाट्सएप में स्टार करते हैं, इस तरह से आप इस Message App में भी किसी भी Message को स्टार करके रख सकते हैं और फ्यूचर में कभी भी आपको उसकी जरूरत पड़ती है तो आपको वो एक क्लिक में मिल जाएगा। तो किसी भी Message को स्टार करने के लिए आपको क्या करना है, पहले उस Chat को ओपन कर लेना है। अब यहाँ पर ये वाला Message जो है मुझे स्टार करना है ताकि फ्यूचर में मुझे कभी भी जरूरत पड़े इस पासवर्ड की तो मैं इसे आसानी से ढूंढ पाऊं। ठीक है, तो जो भी Message आपको स्टार करना है आपको एक सेकंड के लिए उस पर इस तरह से दबाना है। तो ऊपर में यहाँ पर आपको एक स्टार का बटन देखने के लिए मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो ये Message जो है स्टार्स वाले सेक्शन में चला जाएगा और Message के नीचे में आपको स्टार का एक बटन भी दिखाई देगा।
इस तरह से आप किसी भी Message को स्टार कर सकते हैं और स्टार किए गए Message को अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको स्टारेड का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो जितने भी Message आपने स्टार किए हुए हैं वो आपको सारे के सारे यहाँ पर दिखाई देंगे, जिन्हें आप एक क्लिक में देख सकते हैं। और अगर आपको किसी किसी Message को अगर अनस्टार करना है तो आप दोबारा से Message पर लॉन्ग प्रेस करेंगे इस तरह से और यहाँ पर दोबारा स्टार बटन पर क्लिक करेंगे तो Message जो है वो अनस्टार हो जाएगा। इस तरह से दोस्तों यहाँ पर आप किसी भी Message को स्टार करके रख सकते हैं ताकि कभी भी आपको फ्यूचर में जरूरत पड़े तो आप आसानी से स्टार किए गए Message को देख सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं तीसरी सेटिंग की। तो अगर आप भी Message App में कई सारे लोगों के साथ Chat करते हैं और उनमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो आपके फेवरेट है, जिनसे आप बहुत ज्यादा Chat करते हैं Message App में, तो ऐसे लोगों की Chat को अगर आप पिन करना चाहते हैं तो आसानी से पिन कर सकते हैं। उनकी Chat ऊपर में ही रहेगी और जो न्यू Messages आएंगे वो नीचे के साइड में रहेंगे। जिस तरह से हमें व्हाट्सएप में Chat को पिन करने का ऑप्शन मिलता है, इस तरह से आपको Message App में भी Chat को पिन करने का ऑप्शन मिलता है। अब जो भी आपकी फेवरेट Chat है अगर आप उसे पिन करना चाहते हैं तो उस पर आपको एक सेकंड के लिए इस तरह से दबाना है। तो ऊपर में आपको यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आपको एक पिन का बटन मिलेगा, इस पर आप क्लिक कीजिए तो जो Chat है वो पिन हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर Chat पिन हो चुकी है। अब ये Chat ऊपर के साइड में ही रहेगी और कोई और Message अगर आपको आएंगे तो सारे Message नीचे के साइड में रहेंगे। इस तरह से अगर आप Chat को दोबारा से अनपिन करना चाहते हैं तो आपको दोबारा से Message Chat के ऊपर लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पर जो पिन का बटन है इस पर क्लिक कर देना है तो Chat अनपिन हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों अगर आप एक सेकंड के लिए Chat को दबाएंगे तो यहाँ पर आपको और भी कुछ ऑप्शन दिए गए हैं। यहाँ पर क्लिक करके आप Chat को आर्काइव कर सकते हैं, यानी कि हाइड कर सकते हैं, छुपा सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आर्काइव बटन पे मैंने क्लिक किया तो आप Chat देखेंगे यहाँ पर आर्काइव हो गई है, यहाँ से हाइड हो चुकी है। अगर आप इस Chat को देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको आर्काइव का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है तो जो भी Chat आपने आर्काइव की है वो सारी की सारी यहाँ पर दिखाई देगी। अगर आपको यहाँ से दोबारा से अनआर्काइव करना है तो आपको दोबारा से लॉन्ग प्रेस करना है और आर्काइव वाले बटन पर क्लिक करना है तो Chat वापस आ जाएगी। इस तरह से यहाँ पर आप Chat को डिलीट कर सकते हैं, यहाँ से Chat को ब्लॉक कर सकते हैं। अगर आप किसी Chat को म्यूट करना चाहते हैं तो आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर म्यूट नोटिफिकेशन का भी आपको ऑप्शन मिल जाता है। तो इस तरह से ये सारे ऑप्शन यहाँ पर काम करते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं आखिरी सेटिंग की। तो आपको यहाँ पर ऊपर में सर्च प्लेस का एक बटन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सारे स्टार Message दिखाई देंगे और जितने भी इमेजेस आपको आए हुए होंगे या आपने किसी को सेंड किए होंगे Message App के जरिए, तो यहाँ पर वो सारी इमेजेस आपको दिखाई देगी एक क्लिक में। यहाँ पर आपको सारे वीडियोस दिखाई देंगे अगर वीडियो होंगे तो। अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपने जितनी भी लोकेशन शेयर की हुई है लोकेशन दिखाई देगी, यहाँ पर आपको लिंक्स वगैरह दिखाई देंगे जो भी आपको Message App में आए हुए हैं। इस तरह से यहाँ पर आप किसी भी चीज़ को सर्च भी कर सकते हैं, चाहे Message हो वीडियो हो, फोटो हो या फिर कोई लोकेशन हो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर मैं लिखता हूँ एफ बी और मैं सर्च कर लेता हूँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो मैंने सर्च किया तो एफ बी जहाँ पर लिखा हुआ है Message में वो Chat यहाँ पर आ चुकी है। इस तरह से आप यहाँ पर इमेज और फोटो वगैरह भी सर्च कर सकते हैं। जैसे कि हम कर लेते हैं यहाँ पर कोटैक, जैसे मैं सर्च करूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Message भी आ गया है और इमेज भी आ गई है। तो इस तरह से आप Message App में अगर कोई फोटो, वीडियो या कोई Message ढूंढ रहे हैं तो आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं, वो आपको आसानी से मिल जाएगा। तो ये थी दोस्तों Message App की चार Secret Settings. वैसे तो Message App में कई सारी सीक्रेट सेटिंग होती है, लेकिन मैंने आपको सिर्फ चार सेटिंग के बारे में बताया हूं। अगर आपको और सेटिंग सीखना है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं आपको इस पर वीडियो बना दूंगा। वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दो, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को शेयर कर दो व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। Thank you.